श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशीफल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज इस दिन आपको धन की कोई कमी नहीं होगी आपकी आर्ठिक स्तिती मजबूत रहेगी पैसा आपके लिए आएगा इस समय में फिजुल के chemotherapy भी नहीं होगी आपकी चतुराई आपकी मधूरवानी इस समय में लोगों को प्रभावित करेगी इस समय में आपको पुत्र पुत्रियों का सुख भी प्राप्त होगा आपकी संतान इस समय में आपके कहे में रहेगी आपको सपोर्ट करेगी आपको कोई बड़ी खुशकबरी भी दे सकती है इस समय में मित्रों का भी आपको सपोर्ट मिल रहा है मित्र आपकी सहायता के लिए आगे आएंगे इस समय में आपके नए रिष्टे कायम होंगे नए मित्र बनेंगे और जो भी सोचोगे जो भी चुनोगे उसमें आप सही करोगे लव डिलेशनशिप के लिए भी ये दिन शुब साबित होगा आपको अच्छा जीवन साथ ही इस समय में मिल सकता है इस समय में सरकारी अधिकारियों के साथ आपका उठना बैठना होगा इस समय में आपको उच्चपत की प्राप्ती होगी सरकारी काम जो रुके हुए है वो जरूर पूरे होगे मान पतिष्ठा की बडोतरी होगी इस समय में समाज में आपकी प्रसिदी चारो और फैल सकती है राजनीती में इंटरेस्टेट लोगों के लिए भी ये दिन बहतरीन साबित होगा इस समय में नोकर चाकर और वाहन का सुख आपको मिल रहा है इस समय में नया वाहन लेना चाहते हो या भूमी लेना चाहते हो तो दिन इन चीजों के लिए उपयुक्त साबित होगा और ये सब आप के लिए लकी साबित होगा भूमी से आप इस समय में धन अकत्रित कर पाओगे इस दिन पर अगर आप नई भूमी लेते हो तो वो आप के लिए भागशाली साबित होगी ये समय विद्यार्थियों के लिए भी बेहतरीन रहेगा, पंचम भाव पर दुष्टी होने से आप इस समय में पढ़ाई में कॉंसेंट्रेट कर पाओगे, अपने लिए सही फैसले ले पाओगे, टीचर्स का और परिवार का सपोर्ट भी आपको जरूर मिलेगा, जिन इस समय में आपकी चुस्ति स्पूर्ती देखने वाली होगी, काम करने की गती बढ़ेगी, काम करने की क्षमता बढ़ेगी, मन भी प्रसंद रहेगा, इस समय में व्यापारियों को खास लाब होने वाला है, ये दिन आपके लिए खास रहेगा, अगर आप इस दिन कोई प् का भी पूरा लाब होगा जिनकी मदद से आप अपने काम को आगे बढ़ा पाओगे इस समय में आपको विदेश से बढ़ा लाब हो सकता है विदेशी जमीन से धन कमाने का मोका भी इस समय में आपको मिल सकता है इस समय में जो students competitive exams देना चाहते हैं उनके लिए भी ये दिन पी शुब सावित होने वाला है इस दिन आप कुछ प्लान करोगे तो उसमें काम्याभी आपको जरूर मिलेगी इस दिन आपके लिए सफेद और ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और इस दिन आठ अंक आपके लिए लखी सावित हो सकता है दोस्तों ये राश राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐ दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भागय को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बनाकर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पात इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है क कही भी जूते चपल फेक देते हैं, कही पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते च दिखान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हां जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे का काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साफ रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते है घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते है त तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला, इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सक तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वजए से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना पड़ी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है धन ला सकते है मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद